नमो नारायन मित्रों आज हम बात करने वाले हैं ब्रिश्चिक रासी वाले जातकों के 31 जनवड़ी 2020 के रासी फल के बारे में तो जानने के लिए बीडियो को आप पूरा देखें, एसकीप कहीं भी ना करें दोस्तों सबसे पहले हम आज के पंचांग को देख लेते हैं लेकिन आप बीडियो को पूरा देखें क्योंकि बीडियो के लास्ट में आपके लिए आज के दिन का अनोखा टोटका भी है जिस टोटके को आजमा करें अपने समय को आप बेहतर बना सकते हैं आज तिथी है सस्थी जो रहने वाला है तीन बज के तिरपन मिनट पीएम तक नक्छत्र है रेवती जो रहने वाला है छे बज के दस मिनट पीएम तक और पक्च है सुक्ल पक्च दिन है सुक्र बार आज के दिन सुर्य उदै हो रहा है 7.10 में और सुर्यास्त है 5.69 में आज का दिन काल है 10.49 मिनट 5 सेकेंड का महिना है माघ और आज के दिन आप के लिए सुबह समय है अकाल है दोपहर के 12.13 मिनट से 12.56 तक अशुभकाल सुरू होता है सुबह के 9 बज़ के 20 मिनट से 10 बज़ के 3 मिनट तक और ये दुबारा है दोपहर के 12 बज़ के 56 मिनट से 1 बज़ के 49 मिनट तक राहुकाल सुरू होता है 11 बज़ के 13 मिनट से 12 बज़ के 34 मिनट तक और दिसा सूल है पश्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग अब हम जानते हैं आपके आज के दिन के बाड़े में ब्रिश्चिक रासी वालों आज आपके लिए भागे साली रंग है क्रीम कलर और शफेद यही दो रंग आपके लिए आज बेहतर रहने वाला है आज आपके लिए भागे साली अंक है नो यानिकी नाइन अगर आपके स्वास्त की बात करें तो स्वास्त के लिहाद से आपका दिन अच्छा रहने वाला है आज अपने कामकाज को आप जल्दी खत्म करने का प्रयास कर पैसों के वजह से जगरा करने का प्रयाश न करें क्योंकि अगर आप जगरा करते हैं तो हो सकता है आपको धन संपत्ती का लौस वहां जहिलना पर जाए आज के दिन अगर अपने कामकाज में आप पैसों का निवेस करते हैं तो आप जल्दी वाजी में निवेस न करें निवेस करने से पहले साड़ी बातें जान ले कि आप जहां निवेस कर रहे हो उसका फ्यूचर क्या है साड़ी बातें जानने समझने के बाद ही आप वहां पै चिंता में रहेंगे और चिंता में रहने के वज़ा से घर का माहौल ज्यादा बेहतर नहीं रहेगा अगर आपके कामकाज की बात करें तो कारे च्छेतर में आपके कामकाज की आज लोग सराहना करने वाले हैं रोमेंस के लिहाद से भी आपका दिन अच्छा रहने वाला है आ जब घर में रोटी या फल आदी रखने के लिए बांस बेत या सरकंडे की टोकडी अन्था ट्रे का प्रयोग करें अगर आप ये प्रयोग करते हैं तो आपका दिन बेहतर हो जाएगा दिक्कते नहीं आएगी मिलते हैं फिर एक नए वेडियो में धन्यवाद